अगर आप stationery shop का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या आपका पहले से ही stationery का business है या आपका कोई भी व्यापार हो, अगर अपनी बिक्री बढ़ाना चाहते हैं तो आज मैं 10 जबरदस्त यूजफुल Tips इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूं, जिसमें कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो औरों से बिल्कुल अलग हैं और किसी भी बिजनेस की सेल को बढ़ाने में काफ़ी सहायक हो सकता है। इसलिए वीडियो को पूरा अवश्य देखिए। सोशल मीडिया का बेहतर इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, ये भी मैंने इस वीडियो में बतलाया है। दोस्तों नमस्कार, मैं Mohan Thawait m take channel में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। अगर आपका पहला विजिट हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की ऑल बटन घंटी को जरूर दबा दें ऐसे ही यूजफुल Tips के लिए। तो आइए शुरू करते हैं। पॉइंट नंबर एक,
नदी का बहाव उसी दिशा में होती है जिस ओर ढलान होता है और ग्राहकों की भीड़ वहीं होती है जहां कीमत कम होती है।
अगर आप व्यापार में ग्रोथ चाहते हैं तो कैश और सस्ता बेचने की कोशिश करें। ऐसा करना आपके लिए तब संभव होगा जब आप खरीदारी में दिमाग लगाएंगे। आप तीन चार होलसेलर से कीमत ट्राई कर खरीदी में पैसा बचाएंगे। खरीदारी सस्ता होगा तो सस्ती दर पर बेचना संभव होगा। उधार नहीं देने पर भी सेल प्रभावित नहीं होगा। कॉपी, रजिस्टर, बिल बुक आदि अपने निकटतम मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट खरीदारी करें। प्लास्टिक के बने आइटम जैसे प्रोफाइल, इनर पेज, पीपी, स्लीव, कैंची बैग, कार्ड कवर, कैलकुलेटर आदि भी किसी बड़े होलसेलर से खरीदें। इस तरह अपने शॉप के विभिन्न आइटम चार पांच जगहों से खरीदारी करने का प्रयास करें, तभी मार्केट में अपना अच्छी पकड़ बनाना संभव हो पाएगा। दूसरा पॉइंट, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर बिक्री की संभावनाओं को तलाश करने से रियल ग्रोथ मिलता है। अपने रेगुलर कस्टमर की संख्या और सेल को बढ़ाने के लिए ऑफिस, दफ्तर, स्कूल की सूची तैयार करें। कॉन्टैक्ट नंबर हासिल कर उनसे बात करें और उन्हें अपना प्राइस लिस्ट से अवगत कराएं और समय पर सर्विस देने की बात करें। अगर इस तरह से कुछ कार्यालय आपसे रेगुलर खरीदारी करते हैं तो सेल को बढ़ाने में आपको बहुत ही मदद मिलेगा। पॉइंट नंबर तीन, वक्त के साथ चलो और अपना प्रॉफिट बुक करो। वर्तमान के ट्रेंडिंग प्रोडक्ट और लेटेस्ट कलेक्शन पर नज़र बनाए रखें, उसके बारे में इंफॉर्मेशन एकत्रित करें, संबंधित ग्राहकों को जानकारी दें और खरीदने के लिए मोटिवेट करें, क्योंकि नए नए आइटम पर कमाई अच्छा मिलता है। पॉइंट नंबर चार, कीमत कम लगाने की कला सीखें। पॉइंट नंबर एक, एक हज़ार या ऊपर की खरीदारी करने वाले कस्टमर को छोटा मोटा कोई गिफ्ट जरूर दें। साथ ही एक लाइन बोल सकते हैं कि हम चार अंकों के फिगर क्रॉस करने वाले कस्टमर को एक गिफ्ट जरूर देते हैं, या ये गिफ्ट आप जैसे अच्छे कस्टमर के लिए है। दूसरी बात, सबसे ज़्यादा बिकने वाले आठ दस आइटम में मार्जिन कम रखें, ये कस्टमर अट्रैक्शन का जरिया होता है। तीसरी बात, जिस वस्तु को कस्टमर हमेशा खरीदता हो उसमें मार्जिन कम लें ताकि आपसे हमेशा खरीदारी करता रहे।
चौथी बात, कई आइटम खरीदारी करने वाले ग्राहक के माइंड में जिस वस्तु की कीमत पहले से फिक्स हो उसे उसी कीमत पर वस्तु उपलब्ध करवाएं। अगर मार्जिन कम हो और ग्राहक डीएपी कास्ट के आसपास मांग रहा हो तब भी वही कीमत लगाएं जो उसे पता हो। पांचवी बात, दूसरे शॉप से आपके शॉप में खरीदी के लिए आए कस्टमर को किसी रेगुलर वस्तु की कीमत जिस कीमत पर वो खरीदता है उससे कम लगाकर उसके मन में अपने प्रति सोच को बदलने का प्रयास करें। छठी बात, पहली बार आपके शॉप में आए हुए कस्टमर से किसी एक वस्तु की कीमत मार्केट से कम लें जिसका कीमत उसे पहले से पता हो। सातवीं बात, किसी ग्राहक को जब भी छूट और डिस्काउंट दें तो उन्हें जरूर बताएं कि आपने उनके कितने पैसा बचत कराया। जैसे ऑनलाइन सर्च करने पर एमआरपी लिखकर उस क्रॉस करके डिस्काउंट वाला कीमत लिख दिया जाता है ताकि ग्राहक को बचत का एहसास हो, ग्राहक को वो प्रोडक्ट सस्ता लगे। जैसे एमआरपी सौ रुपये है, नब्बे में देना है तो उनसे ये कह सकते हैं ये सौ रुपये का है लेकिन आपको नब्बे रुपये लगेगा, या फिर इसे अस्सी रुपये से कम में बेचते ही नहीं लेकिन मैं इसमें आपको दस रुपये का डिस्काउंट कर रहा हूँ, या फिर एमआरपी कीमत पर बिल बनाकर नीचे डिस्काउंट की रकम माइनस कर दें, इतना टोटल हो रहा है लेकिन आपको डिस्काउंट करके इतना पैसा देना है। अपनी फायदे के बजाय ग्राहक के फायदे की बात करें, इससे ग्राहक को स्पेशल कस्टमर होने का एहसास होता है। इससे कनेक्टिविटी बढ़ता है क्योंकि आज छूट और ऑफर्स का दौर चल रहा है। दोस्तों, मेरे दोनों चैनल m take channel और करेक्ट बिजनेस पॉइंट पर उधार, कस्टमर हैंडलिंग और बिजनेस ग्रोथ पर बहुत सारे वीडियो अपलोड हैं। आप जरूर चैनल पर विजिट कीजिए, आपको काफ़ी कुछ नई जानकारी मिलेगा। तो चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। पॉइंट नंबर पाँच, एडवर्टाइजिंग पर ध्यान दें। लोगों को अपने शॉप के बारे में बार-बार याद दिलाने और अपने प्रोडक्ट के प्रति उनके ध्यान को आकर्षित करने का दूसरा नाम है एडवर्टाइजिंग। अपने शॉप के नाम का थैला प्रिंट कराएं। मोटे खरीदार जैसे 500, 1000, 2000 के खरीदारी करने वाले ग्राहक को अपने थैला में सामान पैक करके दें। एक थैला जिस पर आपके शॉप का नाम प्रिंट हो, अगर 100 लोगों की नज़र उसे पढ़ ले तो दो चार लोगों को शॉप तक जरूर खींच लाता है। पॉइंट नंबर छः,
Google my business.
गूगल गुरु महान है, सबके ध्यान को अलग-अलग कारणों के लिए मोबाइल पर लगा दिया है। आजकल ज़्यादातर लोग मोबाइल पर ही अपने काम की चीज़ें तलाश करते हैं, कीमत की जानकारी लेना भी चाहते हैं। ऐसे ऑनलाइन कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा जरूर लें। गूगल माई बिजनेस पर रजिस्टर्ड हैं तो अपने हर संतुष्ट कस्टमर से 5 स्टार देने और कमेंट लिखने को कहें। इसका फायदा ये होगा कि आपके एरिया में जब लोग गूगल पर सर्च करेंगे stationery shop तो आपका पेज ऊपर दिखेगा। लोकल रेडियो और लोकल टीवी चैनल पर भी एड चलाएं, इससे बच्चे और हाउसवाइफ को भी शॉप तक अट्रैक्ट करना संभव होता है। सातवां पॉइंट,
सिंपल काम मुश्किल परिणाम, डिफरेंट काम बेटर परिणाम।
लोग जिन तरीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं वही काम आप भी उसी तरीके से करेंगे तो बेहतर रिजल्ट कैसे मिलेगा।
उसके लिए उसी काम को आपको अलग तरीके से करना होगा। ये सोचने में थोड़ा वक्त लगाएं कि आप अलग तरीके से कैसे कर सकते हैं। जो लोग आसान तरीके अपनाकर व्यापार करते हैं उनके लिए व्यापार करना और भी मुश्किल होते जाता है, कंपटीशन टफ होते जाता है, क्योंकि सभी एक दूसरे के देखा देखी वही करते हैं। और अगर आप मुश्किल तरीका अपनाते हैं तो व्यापार करना आपके लिए आसान होते जाता है। इसलिए अपने बिजनेस को ऊपर लाने के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके अप्लाई करने का प्रयास करें जो औरों से अलग हो, तभी तो अलग परिणाम प्राप्त होगा। पॉइंट नंबर आठ, multi item income and attraction source. अगर आपके पास वक्त और स्टाफ है या टाइम मैनेज कर सकते हैं तो एक दूसरे से कनेक्ट होने वाले काम भी साथ में कर सकते हैं। ऐसा काम जो एक्स्ट्रा कस्टमर को शॉप तक खींच लाएगा, जैसे Aadhaar card, PAN card online आप बना सकते हैं, फोटो कॉपी मशीन रख सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट ट्रांसफ़र का काम कर सकते हैं, वैकेंसीज के फॉर्म भी बेच सकते हैं, टी शर्ट आदि पर प्रिंटिंग का कार्य कर सकते हैं, प्लास्टिक के कुछ रेगुलर आइटम भी साथ में रखा जा सकता है, फ्लेक्सी प्रिंटिंग करने का कार्य भी साथ में किया जा सकता है। पॉइंट नंबर नौ, जो व्यक्ति जितना सफल होता है दुनिया में उसका उतना ही ज़्यादा नकल होता है। आपने भी गौर किया होगा, सेलिब्रिटी और नामी लोग जो भी पहनते हैं, जहां से भी खरीदते हैं, उसके फैन या चहेते लोगों को जब पता चलता है तो उस वस्तु की या उस बिक्री भी बढ़ जाती है। जब भी किसी ग्राहक को दो चार हजार का सामान बेचते हैं तो उसके साथ एक सेल्फी जरूर लीजिए, अपने स्टेटस में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में जरूर शेयर कीजिए। आपके साथ में कोई नेता, कोई बड़ा अधिकारी, गांव का सरपंच, वार्ड का पार्षद, अध्यक्ष, bank manager, police officer, engineer, doctor आदि कभी-कभी जरूर आते होंगे। ऐसे कस्टमर जब शॉप में आए, कुछ भी खरीदे तो उनसे परमिशन लेकर उनके साथ फोटो जरूर लें कि सर हम अपने अच्छे ग्राहकों के साथ फोटो लेकर गूगल या सोशल मीडिया में पोस्ट करते हैं, अगर आपको आपत्ति ना हो तो क्या आपके साथ एक फोटो ले सकता हूँ? बस जैसे ही परमिशन दे दें, गूगल और सोशल मीडिया पर उस फोटो को अपलोड कर दीजिए। जब लोग देखेंगे कि आपके साथ बड़े-बड़े अधिकारियों के फोटो है या वो भी आपके शॉप से खरीदते हैं तो अपने आप ग्राहकों की संख्या भी बढ़ने लगेगा। आपका शॉप फेमस होने में देर नहीं लगेगी। इसलिए सही तरीके से यूज़ कीजिए सोशल मीडिया का। अगर आप आसान, मज़ेदार और प्रभावी तरीके से सोशल मीडिया का यूज़ करना चाहते हैं अपने स्मॉल बिजनेस के लिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बतलाऊंगा जो ऑनलाइन कस्टमर को भी शॉप तक खींच लाएगा। पॉइंट नंबर दस, एक पर्वत मिट्टी के छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना है, महासागर पानी के छोटे-छोटे बूंदों से मिलकर बना है और इसी तरह आपका सफल व्यवसाय भी आपके बहुत सारे प्रयासों से मिलकर बनेगा। अपने आसपास के stationery व्यापारियों को, उनके एक्टिविटी को, उनके कार्य पद्धति को गौर कीजिए। अपने होलसेलर से बात करते वक्त उनके बातचीत करने का तरीका, उनके कस्टमर हैंडलिंग करने के तरीके को गौर कीजिए। आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। कॉम्पिटिटर के गुणों पर गौर कीजिए, बुराइयों को ध्यान मत दीजिए, सही इन्फॉर्मेशन को स्टोर कीजिए, आपको नए रणनीति बनाने में मदद मिलेगा।
दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक कीजिए। आप अपने व्यापार में कौन-कौन से तरीके यूज करते हैं और आपको इस वीडियो में सबसे अच्छा क्या लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना जवाब जरूर लिखें और अपने पांच सबसे अच्छे दोस्तों या रिश्तेदारों को जो आपके दिल से जुड़े हैं उनको ये वीडियो अवश्य शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।